हेलो बच्चों, Sonalika e-Gurukul में आपका स्वागत है। आज हम सुनेंगे हमारे जैविक किसान प्रतीक बजाज की कहानी, जिनका सफर किताबों से खेत तक का बड़ा ही दिलचस्प रहा है। तो चलिए सुनते हैं प्रतीक बजाज की कहानी। कृषि असीमित संभावनाओं से भरा एक आसमान है। कृषि एक ऐसा क्षेत्र है जिसमें खोज हमेशा अनिवार्य है। किसी भी तरह का बदलाव लाने में और नई खोज करने में युवाओं का अहम योगदान होता है। लेकिन आज जब देश तरक्की की नई सीढ़ियां चढ़ रहा है, तब देश के युवाओं में कृषि को लेकर उत्साह नहीं है। युवाओं का रुझान खेती के प्रति कम हो रहा है, परंतु आज भी हमारे देश में ऐसे कई युवा हैं जो कृषि के क्षेत्र में नए प्रयोग कर रहे हैं। ऐसे ही एक युवा हैं प्रतीक बजाज। प्रतीक अपनी सूझबूझ से आज लोगों को जैविक खेती के प्रति जागरूक कर रहे हैं, परंतु ये सफ़र इतना आसान नहीं था। उत्तर प्रदेश के बरेली जिले में एक सामान्य परिवार में जन्मे प्रतीक बजाज कुशल छात्र थे। परिवार में खेती का माहौल ना होने के कारण उनका रुझान पढ़ाई की तरफ हमेशा से ही था। उनका लक्ष्य था कि पढ़ाई पूरी करके वो अपने पिता के कारोबार में उनका साथ देंगे। प्रतीक सीए की तैयारी कर रहे थे जब उनका ध्यान खेती की तरफ आया। मात्र 19 साल की आयु में प्रतीक ने फैसला लिया कि उन्हें पढ़ाई छोड़कर अब केचुआ खाद पर काम करना है। प्रतीक के लिए कृषि एक नया क्षेत्र था। ना तो उन्होंने और ना ही उनके पिता ने कभी खेती की थी, परंतु प्रतीक ने निश्चय कर लिया था कि उन्हें अब कृषि के क्षेत्र में ही काम करना है। प्रतीक ने केचुआ खाद बनाने की विधि समझने के लिए कृषि विज्ञान केंद्र, भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान, इज्जत नगर में प्रशिक्षण लिया। प्रतीक ने फैसला तो कर लिया था कि उन्हें अब कृषि में ही अपना भविष्य बनाना है, लेकिन उन्हें अभी ये बात अपने पिता को बतानी बाकी थी। जब उन्होंने ये चर्चा अपने पिता से की तो उनके पिता को आश्चर्य हुआ। उनके पिता को उम्मीद थी कि उनका बेटा सीए बनेगा। प्रतीक सीए की बुनियादी परीक्षा सीपीटी भी उत्तीर्ण कर चुके थे। प्रतीक ने अपने पिता से निवेदन किया कि खेती में उनकी रुचि है और अब वो कृषि में ही काम करना चाहते हैं। अपने बेटे की निवेदन पर उनके पिता ने उन्हें अपना पूरा समर्थन दिया।
पिता का समर्थन मिलते ही प्रतीक ने अपने ही गांव में सात बीघा जमीन ले ली और खाद बनाने का काम चालू किया। शुरुआत में उन्हें भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान से जय गोपाल नस्ल के केचुए मिले, जिसकी मदद से उन्होंने खाद बनाने के लिए अपनी ज़मीन में गड्ढे तैयार किए। अपनी मेहनत और प्रशिक्षण की मदद से उन्होंने पहली ही बार में अच्छी मात्रा में खाद तैयार की। प्रतीक की बनाई हुई खाद पूरी तरह से जैविक थी। खाद की उत्पादक क्षमता अधिक करने के लिए प्रतीक ने कई प्रयोग भी किए। उन्होंने मंदिर में चढ़ाने वाले फूल, नीम के पत्ते, गौमूत्र इत्यादि को मिलाकर खाद की उत्पादक क्षमता को और भी अधिक किया और पाया कि जैविक खाद और कीटनाशकों के प्रयोग से मिट्टी की उर्वरक क्षमता बढ़ती है। आज प्रतीक अपने गांव परदौली में जैविक खाद बनाने की इकाई चलाते हैं। उनकी इकाई का नाम सहयोगी बायोटिक है, जो कि कई प्रकार की खाद तैयार करती है। जैविक खाद बनाने के साथ ही साथ वो स्वयं भी जैविक खेती करते हैं। वो अपने साथी किसान भाइयों को जैविक खाद बनाने का प्रशिक्षण मुफ्त में देते हैं और अब तक अपने जैसे 1600 किसानों को प्रशिक्षण दे चुके हैं। प्रतीक का मानना है कि रासायनिक खाद खेती के लिए हानिकारक है और जैविक तरीके से की गई खेती मुनाफा भी अच्छा देती है। आज हमारे देश को प्रतीक जैसे युवाओं की ज़रूरत है जो कृषि को एक नए मुकाम पर लेकर जाएं। तो बच्चों, कैसी लगी आपको हमारे जैविक किसान प्रतीक बजाज की कहानी? अच्छी थी ना? ऐसे ही और इंटरेस्टिंग कहानियाँ सुनने के लिए सोनालिका ई-गुरुकुल के चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें।